मेरे प्यारे शेर शेरनियों, JE OCEAN ACADEMY के ऑनलाइन क्लासेस में आप सभी स्टूडेंट्स का बहुत बहुत स्वागत है। हमारे सभी प्यारे शेर प्यारे शेरनियों का बहुत बहुत स्वागत है। तो प्यारे लाडलों, एक बार फिर UPSSSC JE में छात्रों ने क्या कमाल कर दिखाया, आपने कमाल कर दिया। और आप ही में से कोई एक जो स्टूडेंट है उसने पेपर भेजा है। देखिए प्यारे लाडलों, ये इलेक्ट्रिकल का पेपर है और कितना अच्छा पेपर आया है। मतलब तुम भी कहोगे कि मतलब बिल्कुल रसगुल्ला वाले प्रश्न आ गए। क्या रसगुल्ला वाले? जरा एक बार पेपर को देखना और पेपर को देख करके समझना क्या तुमने जो पढ़ा है प्यारे स्टूडेंट्स, प्यारे लाडलो, मेरे प्यारे शेर शेरनियों, तुम्हारी मेहनत बिल्कुल सार्थक रंग जरूर लाएगी। प्यारे स्टूडेंट्स, कहते हैं कि मतलब जो भी करो दिल लगा कर करो, एक न एक दिन तुम्हारा इसका परिणाम तो जरूर आता है। चलिए प्यारे स्टूडेंट, तो यहाँ पर देख सकते हैं इलेक्ट्रिकल का आज का सेकंड शिफ्ट का पेपर है। मैंने आपको नॉन टेक्निकल का दिखा दिया था। यहाँ पर आप तीन प्रश्न देख सकते हैं। टोटल डेढ़ सौ जो क्वेश्चंस हैं, इन सभी क्वेश्चंस का यहाँ पर आपको, अ, प्रीव्यू मिलने वाला है। आप वीडियो को पॉज करके देख सकते हैं और जितने भी स्टूडेंट्स पेपर को पूरा देखना चाहते हैं वो टेलीग्राम से जुड़ सकते हैं। हमारे टेलीग्राम से जुड़ने का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है। फटाफट से जाओ, देर किस बात की, वहां से जुड़ो और पेपर वहां पर आपका पड़ा हुआ है, आप जाकर पेपर को वहां पर देख सकते हैं। तो देख सकते हैं प्यारे लाडलो, यहाँ पर एक एक करके कुछ स्विप्स हो सकते हैं प्यारे स्टूडेंट्स, हो सकता है कि सीक्वेंस वाइज क्वेश्चन ना हो, लेकिन आपको सभी क्वेश्चन देखने को क्या मिल जाएंगे, क्या मिल जाएंगे। आप देखते चलो, इन सभी क्वेश्चंस का हम नस्ते नाबूद तो करवाएंगे ही। पावर सिस्टम मशीन और आपका बेसिक इलेक्ट्रिकल जो मैंने पढ़ाया था प्यारे लाडलों, बिल्कुल उन्हीं में से आपके लड्डू लड्डू से क्वेश्चंस पूछे गए। क्या लड्डू लड्डू, यानी कि केबल जितना हमने पढ़ाया था केबल से भी उतने ही क्वेश्चंस आए थे पावर सिस्टम में। आप यहां पर देख सकते हैं प्यारे स्टूडेंट्स, क्वेश्चंस पूरा यहां पर आप देख सकते हैं। मैं आपको विजुअलाइज करके दिखाता हूं। ये सभी क्वेश्चंस वही हैं प्यारे लाडलों, बिल्कुल आसान आसान से क्वेश्चंस। निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प डीसी जनरेटर का उपयोग करके विद्युत शक्ति के उत्पादन का आधार बनाता है? प्यारे लाडलों, यहां पर आप देख सकते हैं 47 क्वेश्चंस बिल्कुल वही पढ़ा हुआ। और जो ऑफलाइन कैंडिडेट्स थे वो यहाँ पर देख सकते हैं, ये क्वेश्चन नंबर 56 जिसको मैं पिक कर रहा हूं, ये क्वेश्चंस आपके बेसिक इलेक्ट्रिकल के प्यारे लाडलों, बिल्कुल लड्डू से क्वेश्चंस, क्या बिल्कुल लड्डू से। ये देखिए, बिल्कुल सिर्फ और सिर्फ आपको क्या करना है, इंडक्टिव रिएक्टेंस इसमें फाइंड करना है। क्वेश्चन नंबर 58, ऐसे सभी क्वेश्चंस हैं प्यारे स्टूडेंट्स। ऐसे क्या हैं सभी क्वेश्चंस, ये सभी क्वेश्चंस आपको प्यारे लाडलों टेलीग्राम पर मिल जाएगा। टेलीग्राम से जुड़ने का जो लिंक है इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप फटाफट से जुड़िए और क्वेश्चंस का पीडीएफ आप ले लीजिए। ये क्वेश्चंस देख लो प्यारे लाडलों, एसी आपका मतलब कि क्या कमाल कर दिया। बेसिक इलेक्ट्रिकल से क्वेश्चंस, पावर सिस्टम से क्वेश्चंस और मशीन से तो मतलब बल्ले बल्ले। यहां पर आप देखते चलें, सारे प्रश्न आप देख सकते हैं प्यारे स्टूडेंट्स, क्या सारे प्रश्न आप देख सकते हो, सभी प्रश्न आप देखते चलें, एक एक क्वेश्चंस के सेट आपको मिलेंगे। यहां पर 150, 150 क्वेश्चंस, जितने 150 क्वेश्चंस आपसे पूछे गए थे सभी क्वेश्चंस का यहां पर निपटारा किया जाएगा।
तो प्यारे लाडलों, ये देख रहे हो वाइंडिंग्स, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस इसमें टोटल कॉपी पेस्ट किए गए हैं। क्या टोटल कॉपी पेस्ट? जो बच्चे एक बार पढ़े होंगे, प्रीवियस ईयर पेपर सॉल्व किए होंगे, उनके लिए तो पेपर मतलब बिल्कुल ही धुआँ था। क्या धुआँ था? तार तार था प्यारे लाडलो, क्या था? तार तार था। और बिल्कुल ध्यान से देखो, सारे क्वेश्चंस मतलब आपको बिल्कुल एक सटीकता से दिखते हुए प्रतीत होंगे। भूमिगत ट्रांसमिशन लाइनों की विशेषता यहाँ पर दी गई है प्यारे लाडलों। समांतर में दो अल्टरनेटर को जोड़ने की प्रक्रिया जो थी, पैरेलल ऑपरेशंस, वो भी यहाँ पर दिया गया है। यहाँ पर देखिए प्यारे लाडलों, केबल से क्वेश्चन आया, जो सबसे ऊपर बहत्तर नंबर का क्वेश्चन दिख रहा है ना, जूम करके दिखाया जाए, 72 नंबर का जो क्वेश्चन आपको ये दिख रहा है, हिंदी वाले देख लें बच्चों कि नीचे दी गई आकृति में दिखाए गए केबल के प्रकार को पहचानिए। अरे प्यारे लाडलों, केबल वही केबल जो हमने पढ़ाया था, यूट्यूब पर भी कराया था, आपको याद होगा, जिसने पावर सिस्टम की क्लास देखी होगी प्यारे लाडलों, उसके लिए तो पेपर मतलब कुछ नहीं था। क्या कुछ नहीं था। तो यहाँ पर देख सकते हो प्यारे स्टूडेंट्स, कैसे कितने आसान आसान से क्वेश्चंस आए थे, मशीन से, बेसिक इलेक्ट्रिकल से भी। तो आपका पेपर जो है वो ईजी टू मॉडरेट था और कई स्टूडेंट्स के लिए ईजी टू ईजी था। इसका लेवल आप देख सकते हैं प्यारे स्टूडेंट्स, यस पूरा इसका आप लेवल एक बार देख सकते हैं। देख लो प्यारे लाडलों, ये आपका इमर्सन टाइप वाट, वाटर हीटर, ये आप देख सकते हैं। इमर्सन मतलब वही जो पानी में डुबाया जाता है, यानी कि यूटिलाइजेशन से भी आपके क्वेश्चंस यहाँ पर देखने को मिले थे। ये देखिए, देख रहे हो मतलब क्वेश्चंस, आप बस देखते जाओ, एक दिन प्यारे लाडलो मैं आपको ये पूरा क्वेश्चन सॉल्व कराऊँगा, लेकिन पहले आप देख लो कि क्वेश्चंस था कैसा। तो सभी स्टूडेंट्स से पूछने पर यही अभी तक रिव्यू मिला है प्यारे लाडलों कि क्वेश्चंस आपका इजी टू क्या मॉडरेट था, इजी टू मॉडरेट था, इजी टू मॉडरेट। कुछ क्वेश्चंस आपके टाइम टेकन थे, जैसे कुछ न्यूमेरिकल था, आप यहाँ पर देख सकते हैं प्यारे स्टूडेंट्स, कुछ न्यूमेरिकल पोर्शन थे जो कि आपको थोड़ा सा टाइम दिए, मतलब कि लेने पड़े आपके लिए। लेकिन प्यारे स्टूडेंट्स कुल मिलाकर के जो क्वेश्चंस था ना, वो क्वेश्चंस अगर पढ़ा है तो क्वेश्चन बहुत आसान था। क्या था? आसान था। ये पूरा पेपर मैं सॉल्व करवाऊंगा प्यारे लाडलों, यकीन रखना एक एक क्वेश्चंस आपको मिलने वाला है। टीसीएस के भी क्वेश्चंस आपको मिलेंगे और ये भी क्वेश्चंस आपको मिलने वाला जरूर है। आप यहाँ पर देख लो प्यारे लाडलों, आप कहते हो थेमनिन नॉर्टन सुपरपोजिशन और आपका मिलमैन्स टेलिजन सुपरपोजिशन, ये जितने भी थियरम थे, जो नौ थियरम मैंने बताया था, आप यहाँ पर देख सकते हैं कि क्वेश्चन नंबर 26 जो है, सॉरी 28 जो है, उसी से संबंधित यहाँ पर प्रश्न पूछा गया था। यहाँ पर आप देख सकते हैं प्यारे लाडलो, बिल्कुल आसान आसान सा लड्डू लड्डू सा क्वेश्चंस, मतलब इजी पेपर कुल मिला के था, जो बच्चे पढ़े उनके लिए तो इजी ही था। यहाँ पर ध्यान से आप देख सकते हैं प्यारे लाडलो, कुल मिला के इजी टू मॉडरेट यहाँ का पोर्शन रहा। तो ये आपका टोटल पेपर है, डेढ़ सौ क्वेश्चंस आपको यहाँ पर दिखाया जा रहा है। आप देख सकते हैं प्यारे स्टूडेंट्स, ये टोटल आपका पेपर है। स्टेटमेंट वाले क्वेश्चंस भी यहाँ पर आए थे कि कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पर सही हो सकता है, कौन सा स्टेटमेंट क्या हो सकता है। ये टोटल आपका टेक्निकल के सेट हैं, ये सभी टेक्निकल के सेट, टेक्निकल के पेपर। यूपी ट्रिपल एस सी जो आपकी संस्था है बहुत ही ट्रस्टफुल और बहुत ही मतलब कि बढ़िया संस्था। यहाँ जाना एक इलेक्ट्रिकल इंजीनियर का ड्रीम तो मतलब बनता ही है, क्योंकि इस पेपर में प्यारे लाडलों यूपी पीसीएल सेलेक्टेड भी स्टूडेंट्स यहाँ पर आए थे और इस पेपर को मतलब क्या किए थे, दिए थे, ऐसा सुनने में आ रहा है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं प्यारे लाडलों कितना इंपॉर्टेंट, कितना महत्वपूर्ण आज का ये पेपर था। और उससे भी महत्वपूर्ण बन जाता है कि जब पेपर इस प्रकार से आए, क्या इस प्रकार से आए, तो आप देख सकते हो पूरा टेक्निकल क्वेश्चंस आपको यहाँ पर दिखाने की कोशिश हमारी जारी है और जितने क्वेश्चंस आप बन पाएंगे उतने क्वेश्चंस हम लोग यहाँ पर करेंगे प्यारे लाडलों। और बनने की तो बात ही नहीं है, सारे क्वेश्चंस को यहाँ पर करना है। देख लो प्यारे स्टूडेंट्स, मतलब कहना क्या है, तुम भी कहोगे ना कि आखिर क्या पेपर आया था, क्या मतलब पेपर आया था। जो बच्चे पढ़ के गए थे ना उनके लिए पेपर कुछ भी नहीं है, पढ़ के जाने वाले ये देख लीजिए, दिए गए प्रतीक द्वारा दर्शाए गए एलिमेंट्स को आपको पहचानना था। इसमें सीधे सीधे बिल्कुल सिंपल सिंपल से क्वेश्चंस प्यारे लाडलों, वाइंडिंग से भी आपके क्वेश्चंस आए थे, उधर आप देख सकते हैं सेकेंडरी साइड में। तो ये सारे क्वेश्चंस यहाँ पर आपसे पुटअप किए गए थे। ये सब क्वेश्चंस थे प्यारे लाडलों, इतने आसान आसान से क्वेश्चंस यहाँ पर देख लो। वाट मीटर से भी आपके क्वेश्चंस थे, प्रेशर कॉयल, करंट कॉयल यहाँ पर दे रखा है। ये हैंडमेड डायग्राम है आपका, आप मतलब कि आपका मेजरमेंट भी पीछे नहीं रहा, मेजरमेंट भी आया था। जो मैंने बोला वो बात यहाँ पर भी सत्य हुई प्यारे लाडलों। सभी सेक्शन को यहाँ पर टच किया गया। जो टेक्निकल पेपर होना चाहिए, जो इलेक्ट्रिकल का, वो यूपी ट्रिपल एस सी में ही दिखा है। क्या यूपी ट्रिपल एस सी का मतलब जो टेक्निकल का पेपर जैसा होना चाहिए प्यारे लाडलों, बिल्कुल मतलब पेपर वैसा ही हुआ है। जो स्टूडेंट अच्छे से तैयारी किए होंगे, जो कॉन्सेप्ट को समझे होंगे, पढ़े होंगे, कैपेसिटर से भी क्वेश्चन यहाँ पर देखने को मिला, कैथोड रे ऑसिलोस्कोप, कई सारी चीजें यहाँ पर आपको देखने को मिल सकती हैं, यानी कि मेजरमेंट के भी पार्ट आपको देखने को मिल सकते हैं प्यारे लाडलों। यानी कि पेपर का जो लेवल था वो हर तरह से पेपर आपका, हर टॉपिक से पेपर यहाँ पर टच था। मशीन, पावर सिस्टम, आपके बेसिक इलेक्ट्रिकल, बेसिक इलेक्ट्रॉनिक्स, यानी सब कुछ आपका यहाँ पर था। इलेक्ट्रिकल के जितने सब्जेक्ट हैं मोस्टली सब्जेक्ट आपके इलेक्ट्रिकल के ही देखने को मिले थे प्यारे लाडलों। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कितने आसान आसान से क्वेश्चंस, मतलब आपके लिए तो बल्ले बल्ले। देख लीजिए प्यारे लाडलों, ये आपका टेक्निकल का पेपर है और टेक्निकल का पेपर मतलब आपके लिए तो मतलब कुछ भी नहीं, आपके लिए तो एक सिस्टम की, हाँ मैक्सिमम डिमांड फोर किलोवाट है। मैंने ये क्वेश्चन करवाया था तो डिमांड फैक्टर ज्ञात कीजिए। डिट्टो क्वेश्चंस आप यहाँ पर देख सकते हैं प्यारे लाडलों। तो ये सारे क्वेश्चंस आते हैं और आ गए हैं। जो यूट्यूब पे भी उसकी क्लास चली थी फैक्टर्स की, मैं बता रहा था, तो कई सारे बच्चे मना कर रहे थे कि ये क्या बता रहे हो, ये क्या है, तो देख लो भैया कि ये क्या है, तुम्हारे सामने रिजल्ट है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं। और जिन बच्चों ने पेपर अटेम्प्ट किया, कैसा अटेम्प्ट रहा, आप जरूर कमेंट सेक्शन में बताएंगे प्यारे लाडलों यूपी ट्रिपल एस सी के बारे में। आप यहाँ पर देख सकते हैं प्यारे लाडलों, हम आपको लगातार क्वेश्चंस दिखाने की कोशिश कर रहे हैं। ये सभी डेढ़ सौ टेक्निकल क्वेश्चंस हैं, और सभी क्वेश्चंस एक से बढ़ के एक इंपॉर्टेंट हैं। आप वीडियो को पॉज करके देख सकते हैं। अगर आप टेलीग्राम से जुड़ना चाहते हो तो उसमें ये क्वेश्चंस दे दिया गया है प्यारा लाडलो। अभी जाओ यूट्यूब के इस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चले जाओ और वहां से डिस्क्रिप्शन से आप सीधे लिंक पर क्लिक करो, आप सीधे हमारे Telegram Group से जुड़ सकते हैं। चलिए, तो ये आपके पेपर्स थे भैया, इतने अच्छे अच्छे क्वेश्चंस आए कि मतलब लड्डू, मतलब कि दिमाग मतलब एकदम कहेगा कि मतलब कि बल्ले बल्ले, कुल मिला के क्या कहेगा, बल्ले बल्ले क्या बात है। आप यहाँ पर देख सकते हैं ये बेसिक इलेक्ट्रिकल के क्वेश्चंस बिल्कुल आसान आसान से क्वेश्चंस प्यारे लाडलो। सुपर नोडल एनालिसिस लगाओ तो सीधे आप वहां पर करंट की कैलकुलेशन कर सकते हैं। ब्रांचेज में, अलग अलग ब्रांचेज में आप क्या कर सकते हैं प्यारे लाडलो, करंट वोल्टेज कहीं भी आप कुछ भी फाइंड कर सकते हैं नोडल लगाने से। नोडल मैंने आपको बताया भी था यूट्यूब पर कि कितना इंपॉर्टेंट होता है, कितना इंपॉर्टेंट नोडल है, और ये आज यहाँ पर साबित होता हुआ दिख भी गया प्यारे लाडलो। क्या साबित होता हुआ दिख भी गया। ये देख लीजिए, ये आपके questions various number of times बार ये रिपीट किया हुआ क्वेश्चंस हैं। तो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस आपको यहाँ पर देखने को मिले हैं प्यारे लाडलों, इसमें कोई भी संदेह नहीं है। ये सारे टेक्निकल आप यहाँ पर इसको वीडियो को पॉज कर करके देख लेंगे प्यारे लाडलों। चलिए क्वेश्चंस थोड़ा अब हम आगे बढ़ाते हैं। ये आपके क्वेश्चंस हैं, series connection, parallel connection, star delta, ये आपसे पूछा था। कितना आसान प्यारे लाडलो, मतलब कहना क्या है, क्या कहना ही क्या है। इतने आसान आसान क्वेश्चंस थे कि मतलब अब दिमाग मतलब कि एकदम मन गार्डन गार्डन हो गया। दिमाग तो मतलब बोला होगा कि बिल्कुल। ये देखिए, हाँ कुछ क्वेश्चंस हम लोग नहीं करे थे प्यारे लाडलों। डिजिटल वोल्ट मीटर, डीवीएम जो है, इसके क्वेश्चंस हमें देखने हैं, लेकिन मैक्सिमम नंबर ऑफ क्वेश्चंस जो है वो आपके पढ़े हुए आए हैं। क्या पढ़े हुए आए हैं? तो ये क्वेश्चंस आपके थे प्यारे लाडलों। इन क्वेश्चंस में से आपके मतलब कि जो पढ़े हुए थे उनमें से मैक्सिमम नंबर ऑफ क्वेश्चंस यहाँ पर आए। तो ये था टेक्निकल का आज का सेट। अभी के लिए इतना ही, बाकी मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए बेटा जय हिंद।